हेलो एवरीवन, तो आज हम बनाएंगे काले चने के पकोड़े। बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है काले चने एक कप। इसे कम से कम आपको पाँच से छः घंटे इसी तरीके से भिगो के रखना है। उसके बाद प्रेशर कुकर में इसे डालेंगे और वन टेबलस्पून नमक डालकर दो सीटी हाई फ्लेम पे लगा लेनी है। और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, इसी तरीके से आपके चने गलने चाहिए। कच्चा बनाने से इस तरीके से अगर बनाएंगे तो टेस्ट डबल आएगा। इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं साइड में। तो चलिए बाकी का प्रिपरेशन कर लेते हैं। यहाँ पे हम लेंगे एक छोटा सा अदरक, एक हरी मिर्च और चार लहसुन की कलियाँ। इसे हम कूटन से कूट लेंगे, एक बढ़िया से पेस्ट लेंगे, बनाएंगे और बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। अब मैंने चने को अच्छे से छान लिया है। अब क्या करेंगे, एक छोटी सी प्याज को बारीक तरीके से कट करके मैंने यहाँ पे लिया है। उसके बाद जो अदरक और लहसुन इसका जो पेस्ट बनाया था उसे ऐड करेंगे। उसके बाद बहुत सारा धनिया पत्ता ऐड करेंगे, बहुत बढ़िया लगता है इसमें धनिया पत्ता। इसके बाद सारे मसाले ऐड कर देते हैं। हाफ टेबल स्पून यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ, हाफ टेबल स्पून जीरा पाउडर जो कि भुना हुआ जीरा पाउडर है। उसके बाद ऐड करेंगे यहाँ पे आमचूर पाउडर हाफ टेबल स्पून, बहुत बढ़िया टैंगी फ्लेवर आता है। उसके बाद यहाँ पे ऐड कर रही हूँ मैं लाल मिर्च, आप अपने हिसाब से इसे ऐड करें। वन टेबल स्पून मैंने ऐड किया है। अब यहाँ पे बाइंडिंग के लिए हम यूज़ करेंगे बेसन। टोटल मैंने यहाँ पे फाइव टेबल स्पून बेसन यूज़ किया है और बाद में अगर ज़रूरत पड़े हम ऐड करेंगे। अभी क्या करेंगे, एकदम एंड में हमें ऐड करना है हाफ टेबल स्पून नमक। याद रखिए पहले भी हमने नमक ऐड किया है चने में। अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से आपको हाथ से पहले मिक्स कर देना है। देखिए बढ़िया सी कोटिंग आ रही है हमारे जो चने हैं उसके ऊपर। अभी धीरे धीरे करके आप थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिएगा, क्योंकि बेसन बहुत जल्दी गीला हो जाता है और नरम भी हो जाता है। बस देखिए इस तरीके से आपको थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है और इसे मिक्स करते जाना है। और यहाँ पे मैं टू टेबलस्पून और बेसन यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। टोटल मैंने सेवन टेबलस्पून बेसन यहाँ पे यूज़ किया है। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे तेल गरम होने के लिए मैंने रखा है। उसी गरम तेल से आपको टू टेबलस्पून तेल यहाँ पे यूज़ कर देना है। इसे बढ़िया सी क्रिस्पी बनती है आपकी जो पकोड़े। तो चलिए हाथ से इसे दोबारा मिला लेते हैं। इस तरीके से अच्छे से आपको इसे मिला लेना है। देखिए अभी चलिए पकोड़े बनाते हैं। आपको ऑयल से पहले हाथ को इस तरीके से ग्रीस कर देना है क्योंकि हाथ में बहुत से चिपकते हैं बहुत ज़्यादा। अब देखिए थोड़ा-थोड़ा करके इस तरीके से आपको लेना है हाथ में, बहुत ज़्यादा ना लें, इस तरीके से लेना है और इसे चिपटा कर देना है ताकि ये बढ़िया से क्रिस्पी बने चारों तरफ से। देखिए इसी तरीके से इसे लेना है, हाथ से चिपटा कर देना है और देखिए ये बिल्कुल बन के रेडी है। अब चलिए इसे तलने की ओर। अभी तेल यहाँ पे मैंने रख दिया है गर्म होने के लिए। तेल बढ़िया से गर्म हो गई है। हाई मीडियम फ्लेम पर आपको इस पकोड़े को तलना है। देखिए धीरे धीरे करके एक के बाद एक आपको पकोड़े को डालते जाना है। बहुत सारे लोग चने को ऐसे भिगोकर ही बनाते हैं, उससे ये इतना क्रिस्पी बन जाता है कि खाने में बहुत प्रॉब्लम आती है, सब नहीं खा पाते, छोटे बच्चे और बड़े बुजुर्ग। अब इस तरीके से हम अगर इसे गलाकर बनाएंगे तो बहुत ही बहुत ही बढ़िया लगता है ये खाने में। तो चलिए बाकी सारे पकोड़े को मैं एक साथ ही इसमें ऐड कर रही हूँ। देखिए सारे पकोड़े मैंने बना ली है। अब इसे आपको उलट पलट करके इस तरीके से बढ़िया से गोल्डन कलर आने तक तलना है। देखिए बढ़िया से गोल्डन कलर धीरे धीरे इसका कलर चेंज हो रहा है और ये बिल्कुल क्रिस्पी बन गए हैं। अभी पहले का जो बैच हमने डाला था उसे मैं निकाल रही हूँ। बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बना है। अब बाकी सारे पकोड़े को भी हम इस तरीके से निकाल लेंगे। देखिए कितना सुंदर कलर आया है और यहाँ पे आवाज़ आप सुन रहे हो कितना क्रिस्पी बना है। तो चलिए हमारे पकोड़े बिल्कुल बन के रेडी हैं। देखिए गर्मा गर्म ही इस पकोड़े को आपको सर्व करना है, बहुत ही बढ़िया लगता है। अब कुछ यहाँ पे हरी मिर्च मैं यहाँ पे तेल में तल रही हूँ, खाने में बहुत बढ़िया लगता है। स्ट्रीट स्टाइल में भी इसी तरीके से इसके साइड में जो हरी मिर्च होता है दी जाती है। तो चलिए हमारे बढ़िया से क्रिस्पी चना के पकोड़े बिल्कुल बन के रेडी है। इसके साइड में थोड़ी सी मैं यहाँ पे टमाटो केचप सर्व कर रही हूँ। आप ग्रीन चटनी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हो, बढ़िया लगता है खाने में, बिल्कुल कुरकुरी चने के पकोड़े। तो चलिए फ्रेंड्स इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही बढ़िया लगता है और चने भी बहुत ही healthy होते हैं हमारी सेहत के लिए। तो यहाँ पे देखिए कितना क्रिस्पी बना है, आप सुन सकते हो। अब यहाँ पे एक पकोड़ा हम तोड़ के देखेंगे कि इसका जो अंदर का टेक्सचर क्या कैसा है। देखिए कितना बढ़िया बना है और चने बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बन गए हैं फ्रेंड्स। अब इसके साथ मैं मेदू बड़े भी बनाई हूँ। अगर रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं शेयर ज़रूर करूँगी। तो चलिए हमारी इस कुरकुरे सी चना के पकौड़े बिल्कुल बन के रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और घर पे सबको खिलाएगा फ्रेंड्स, बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगा, मेरी गारंटी है। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसा लगा। तो चलिए फिर मिलते हैं और एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।